Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे lauki ki sabji. वैसे तो लौकी लोग नहीं खाते हैं क्योंकि उन्हें टेस्ट उसका अच्छा नहीं लगता है, बट आज मैं एक नए तरीके से लौकी बना रही हूँ एंड बिलीव मी, अगर आप इसे खाएंगे तो बहुत पसंद आएगा आपको। तो एक बार इसे ट्राई करिएगा एंड चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने दो लौकियाँ ले ली हैं छोटी छोटी सी, उसे हमने धुल करके छील लिया है एंड अभी हमें इसे बारीक बारीक छोटे छोटे टुकड़ों में काटना है। देख सकते हैं आप, इसे बहुत बड़ा मत करिएगा, छोटे छोटे टुकड़ों में काटेंगे। एंड उसके बाद मैंने आलू को भी काट लिया है, आलू को धुल करके छील लिया है। एंड एक छोटी आलू में हमने चार टुकड़े किए हैं। देख सकते हैं आपको ऐसे ही आलू काटना है, बहुत छोटे मत करिएगा ऐसे, वरना गल जाएंगे सारे आलू। देखिए मैंने आलू और लौकी दोनों ही काट लिया है। एंड अब मैं टमाटर काट लेती हूँ। टमाटर को बहुत ही बारीक काटेंगे क्योंकि हम इसका प्योरे नहीं बना रहे हैं, इसलिए टमाटर को छोटे-छोटे से स्लाइसेस में कट करेंगे। टमाटर और मैंने दो प्याज ले लिया है, उसे भी हम बारीक काट लेंगे। मैंने दो छोटे साइज़ के प्याज लिए हैं एंड पांच हरी मिर्च ली हैं, उसे भी काट लेंगे। एंड दस बारह लहसुन की कलियां थी, उसे भी छोटा-छोटा काट लिया है। एंड सारी सब्जियां कट के तैयार हैं। अब मैंने कढ़ाई में डाल दिया है चार चम्मच तेल, सरसों का तेल लिया है मैंने। उसको गर्म हो जाने के बाद मैंने आधा चम्मच जीरा डाल दिया है और उसे चटकने दिया है। उसके बाद मैंने डाल दिया है लहसुन और हरी मिर्च। लहसुन जब थोड़ा गोल्डन होने लगे तो हम उसमें डाल देंगे बारीक कटे हुए प्याज। प्याज को थोड़ा सा फ्राई करेंगे, मीन्स गोल्डन ब्राउन ये भी हो जाएगा। तब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। एंड टमाटर को डालने के बाद हम इसे ढक करके थोड़ी देर पका लेंगे, मीन्स जब तक टमाटर सॉफ्ट नहीं हो जाते तब तक हम पका लेंगे। देखिए टमाटर काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं, काफ़ी हो गए हैं, तो उसको मैंने थोड़ा सा मैश कर दिया है इसी करछी से। एंड then इसमें हम डालेंगे थोड़े मसाले, जैसे कि मैंने डाल दिया है वन फोर टेबल स्पून हल्दी powder, one four tablespoon red chilli powder and डेढ़ चम्मच sabji masala. इसको डालने के बाद हम मिक्स कर लेंगे। एक दो मिनट तक हम उसे भूनेंगे। जब ऑयल सेपरेट होने लगे तो उसमें हम डाल देंगे नमक। एंड अभी हमने काली मिर्च नहीं डाला है तो मैं काली मिर्च का पाउडर भी डाल दे रही हूँ। आधा चम्मच डाला है काली मिर्च का पाउडर। इसे डाल के हम चला देंगे। उसके बाद मैंने डाल दिया है आलू कटी हुई। एंड आलू को हम दो मिनट तक फ्राई करेंगे, मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे आलू को हम दो मिनट तक। Then उसके बाद हम इसमें डाल देंगे कटे हुए लौकी। देखिए आलू दो मिनट तक फ्राई कर लिए मैंने। अब मैंने लौकी डाल दिया है और लौकी को डाल करके हम अच्छे से मिक्स कर देंगे, मसाले को पूरा मिला देंगे। एंड फिर हम ढक करके दो मिनट तक फिर से पकाएंगे इसे हम। दो मिनट के बाद हम इसे खोल करके इसमें हम डालेंगे पानी।
मैंने इसमें एक गिलास पानी डाला है। ज़्यादा पानी मत ऐड करिएगा, वरना क्योंकि लौकी जब पकेंगे तो उसमें से पानी रिलीज़ होगा तो वो पानी ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। इसलिए मैंने एक गिलास पानी डाला है और उसके बाद हमने इसे पका लिया है पाँच से सात मिनट तक। देखिए अच्छे से सारी सब्जियाँ गल गई हैं, सारी सब्जियाँ अच्छे से पक गई हैं एंड पानी भी मीन्स कंसिस्टेंसी भी बहुत अच्छी हो गई है सब्ज़ी की। अब हम गैस को फ्लेम बंद कर देंगे एंड उसके बाद हम सब्ज़ी को निकाल लेंगे। देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी बन के रेडी हुई है। आप एक बार ऐसे ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको और आपके बच्चों को सभी को बहुत पसंद आएगी, आपकी फैमिली में सब खुश से खुशी से खाएंगे। And please like the video if you like the recipe and share among your friends and family and subscribe the channel. Please, please subscribe the channel and support me. Thank you so much for watching. Meet you guys very, very soon. Bye. Thank you.